नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, हर बार की तरह इस बार भी ऊटी लहसुन जो तमिलनाडु की मेटापोलियम मंडी है, वहां का बिजवारा भाव का जो पूरी रिपोर्ट है कि कितनी आवक हुई है, आज वहां का क्या भाव रहा है और कितनी तेजी मंदी रही है और आगे क्या माहौल रहने वाला है, किसान भाइयों को अभी लहसुन खरीदना चाहिए और इंतजार करना चाहिए, ऐसी सभी जानकारी इस वीडियो में और तेजी मंदी रिपोर्ट ऊटी लहसुन बिजवारा भाव की पूरी देने वाले हैं। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए। वीडियो पसंद आए, मेहनत पसंद आए तो आप हमारा हौसला बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक यह महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचाने के लिए व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी जरूर करें, ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत है वह सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े सभी मुद्दों की जानकारी जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी की वीडियो डालेंगे वह बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएंगे। तो किसान साथियों, आइए जानकारी शुरू करें। साथियों, सबसे पहले वहां की आवक की अगर बात करें तो वहां पर आवक काफ़ी घटी है। पहले सप्ताह के मुकाबले कुछ आवक कम देखने को मिली और 25 से सत्ताईस हजार कट्टों की आज वहां पर आवक देखने को मिली है। आवक के बाद बात करें लेवाली की, तो एमपी में बारिश कम होने के कारण लेवाली भी थोड़ी सुस्त देखने को मिली है। काफ़ी ज़्यादा किसान भाई वहां पर पहुंचे हैं, लेवाली फिर भी कम देखने को मिल रही है क्योंकि एमपी में बारिश काफ़ी अभी कम हो रही है और अभी भी मौसम खुल गया है। जब जब बारिश का मौसम होता है तब तक किसान भाइयों की उम्मीद ज़्यादा रहती है। फसलों के जो रुझान है उनके संबंध में किसान भाइयों की काफ़ी अच्छी जो है डिमांड होती है, तो उसके कारण थोड़ा डिमांड में असर देखने को मिला है। और आगे आने वाले सप्ताहों में भी ऊटी में काफ़ी कम बारिश है, इसलिए आवकें ऐसी ही रहेगी, कम नहीं पड़ेगी, इसलिए आगे जाकर और भी बाजार मंदा होने की उम्मीद लग रही है। और एमपी में भी अभी आठ दस दिन बारिश नहीं होने वाली है, जिससे कि किसान भाई थोड़े उत्साह कम हो जाता है उनमें और लेवाली थोड़ी मद्दी ही देखने को अगले सप्ताह और इस सप्ताह भी मिल रही है। किसान साथियों, ये तो बात हो गई आवक की और लेवाली की और तेजी मद्दी की बात। अब अगर ऊंचे में बात करें तो ऊपर में चौंतीस साढ़े चौंतीस हजार रुपए क्विंटल, तीन सौ चालीस रुपए किलो से तीन सौ पचास रुपए किलो तक का ऊपर में बाजार रहा है, जो कि पिछले सप्ताह सैंतीस हजार अड़तीस हजार तक पहुंच गया था और दो से तीन हजार रुपए की जो तेजी देखी गई थी वह इस सप्ताह वापिस मद्दी में बदल गई है और लेवाली में जोश काफी कम देखने को मिल रहा है। आइए सटीक जानकारी के लिए क्वालिटी अनुसार भाव देख लेते हैं। किसान साथियों, एक आप फुल साइज का जो है फुल गोला माल देख सकते हो, जिसमें कि पर्दा भी अच्छा दिख रहा है और अच्छा सूखा हुआ माल दिख रहा है। यह चौंतीस हजार रुपए प्रति क्विंटल यानी कि तीन सौ चालीस रुपए प्रति किलो के भाव से आज यह बिका है। यह पिछली मंडी में सैंतीस हजार साढ़े सैंतीस हजार तक की पोजीशन रख रहा था और इस सप्ताह जो है आज यह चौंतीस हजार रुपए प्रति क्विंटल में बिका है। काफी अच्छी क्वालिटी है। एक क्वालिटी और देख सकते हो जो कि फूल गोला और लड्डू का मिश्रण है। यह तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति किलो यानी कि बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल में बिका है। ऐसी क्वालिटियाँ पिछले सप्ताह चौंतीस साढ़े चौंतीस हज़ार तक बिक रही थी, यह बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में इस सप्ताह बिकी हैं। इस प्रकार की क्वालिटी एक और जो है जिसमें कि लड्डू अधिकतर हैं, कुछ फूल गोला शामिल है, कुछ पर्दा भी हल्का है, यह तीन सौ बीस रुपये प्रति किलो यानी बत्तीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के आसपास बिकी है। यह तैंतीस साढ़े तैंतीस हज़ार तक पिछले सप्ताह बिकी थी। तो इसमें भी कुछ नरमी देखने को मिली है, यानी कि ओवरऑल ऊपर के मालों में तीन हज़ार, मीडियम मालों में डेढ़ से दो हज़ार और नीचे के मालों में हज़ार डेढ़ हज़ार की नरमी देखी गई है। एक क्वालिटी आप देख सकते हो, कुछ गीला माल है, कुछ हल्का सा छोटा छर्री माल, मीडियम लड्डू फूलगोला सभी तरह का मिक्स है। ये सत्ताईस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल यानी दो सौ सत्तर रुपये प्रति किलो आज बिका है। इस माल की पोजीशन भी पिछले सप्ताह उनतीस हज़ार हमने आपको बताई थी, यह सत्ताईस हज़ार इस सप्ताह बिका है। इस प्रकार की जो क्वालिटी देख सकते हो, जो कि मिट्टी लगा हुआ माल है, यह भी आज छब्बीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिका है। और इस प्रकार की क्वालिटी पिछले सप्ताह सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार तक बिकी थी। इसमें कुछ दांतरा माल, फूट माल और बड़ी कली वाला माल है, पर मिट्टी लगा हुआ माल और गीला होने के कारण यह छब्बीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से आज मंडी में बिका है। तो इस प्रकार की क्वालिटियों में भी डेढ़ से दो हज़ार रुपये की नरमी देखी गई है और आप अपनी क्वालिटी स्क्रीन पर देख सकते हो। और फाइन क्वालिटी है जो कि लड्डू और अधिकतर फूल गोला शामिल है, यह भी बत्तीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल आज मंडी में बिका है। इस प्रकार का फूल गोला मिक्स माल पिछले सप्ताह तैंतीस चौंतीस हज़ार तक बिका था, आज यह बत्तीस हज़ार पर अटक गया है। इस प्रकार से किसान साथियों बाजार आज स्थिति है, सभी मालों में आज कुछ लेवाली कम देखने को मिली, जिसके कारण दो से तीन हज़ार रुपये की नरमी देखने को मिली। और इसकी जानकारी हमने हमारे दर्शकों को पिछले सप्ताह ही दे दी थी कि अगले सप्ताह मद्दा खुलने वाला है, आप जल्दबाजी ना करें और अति आवश्यक हो तो ही खरीदी करें, नहीं तो आगे आने वाले सप्ताहों में और भी बाजार ढीला हो सकता है। तो उन किसान भाइयों ने अगर हमारी बात मानी होगी तो उनको निश्चित ही फायदा हुआ होगा। अब किसान साथियों ये तो बात हो गई आवक की, तेजी मंदी की और क्वालिटी अनुसार हमने भाव बता दिए। अब किसान भाइयों को क्या निर्णय लेना चाहिए अगर उसकी बात करें तो किसान साथियों अगर आपको अभी लहसुन लगाना है, खुला मौसम है, आपने खेत तैयार कर रखा है, खेत खाली छोड़ रखा है और आठ दस दिन में अगर आपको माल लगाना है तो आप इस भाव में खरीद सकते हो, आपको कोई घाटा मुनाफा इसमें नहीं है, आप इस मद्दी का फायदा उठाकर अभी खरीद सकते हो। बाकी अगर आपकी सोयाबीन अगर खड़ी है या कोई फसल खड़ी है तो अभी आपको रुकना चाहिए। आगे आने वाले दिनों में अगर बारिश और भी कम होती है तो किसान भाइयों में उत्साह कम देखने को मिलेगा और और भी मद्दी देखने को मिलेगी, जिसके कारण आपको आगे और भी सूखा हुआ अच्छा टंच माल और भी कम कीमत में मिल सकता है। यानी कि ऊपर पोजीशन तीस हज़ार तक आ सकती है, जो चौंतीस हज़ार तक है वह तीस हज़ार से इकतीस हज़ार रुपये तक भी बाजार खुल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना निर्णय ले सकते हो।
जिससे कि आपको आगे आने वाले समय में सस्ता और सूखा माल कम कीमत पर मिल जाएगा। और अगर आपको अभी लहसुन लगाना है तो आप अपनी योजना अनुसार अभी माल खरीद सकते हो। पिछले सप्ताह से तो अभी मंदी हो चुकी है। तो किसान साथियों, यह थी जानकारी ऊटी बिजवारा लहसुन के संबंध में, जिसमें तेजी मंदी, आवक और भाव और आपको क्या डिसीजन लेना चाहिए, यह सभी चीज़ें हमने आपको इसमें बताने का प्रयास किया है। तो आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें। और ऊटी लहसुन की खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और अन्य फसलों से या किसानों से जुड़े सभी मुद्दों की जानकारी के आपको कोई भी जानकारी के संबंध में आपको पूछना है, सवाल या सुझाव आपके हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का हम प्रयास करेंगे। बाकी किसान साथियों, चैनल पर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े सभी मुद्दों की जानकारी चैनल पर अपलोड कर रखी है, आप उन्हें भी जाकर देखें, लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। किसान साथियों, मैं फिर आपको बता दूं कि लहसुन ऊटी का जब हम लगाते हैं तो उसमें हम बीज खरीद कर लाते हैं तो काफ़ी गीला माल होता है और गीला माल होने के कारण उसमें हम जब तक लगाते हैं तब तक काफ़ी सुक्कत बैठ जाती है। अगर हम अभी गीला माल एक बीघा के लिए लाते हैं तो उसमें ढाई क्विंटल बीज हमें हमें खरीदना पड़ेगा, जो कि जब हम सोयाबीन कटाई के बाद लगाएंगे तो उसमें एक क्विंटल सत्तर किलो के आसपास ही वजन रह जाएगा। इतना इसमें सूखत बैठती है और खुला मौसम होता है तो उसको हम सुखा सकते हैं। बाकी अगर बारिश वाला मौसम होता है तो उसमें काफ़ी दिक्कतों का किसान भाइयों को सामना करना पड़ता है। और पिछले साल भी किसान भाइयों का काफ़ी ज़्यादा लहसुन अत्यधिक बारिश होने के कारण सड़ गया था। तो ऐसी तमाम जानकारी हमने खेती से संबंधित चैनल पर भी डाल रखी है, आप उन्हें भी जाकर देखें। आपको लहसुन लाल लेना चाहिए, सफ़ेद लेना चाहिए,
जानकारी डाल रखी है कि आपको बीज कहाँ से खरीदना चाहिए और उसमें कौन सी साइज का खरीदना चाहिए, कब खरीदना चाहिए, कब लगाना चाहिए, उसकी देख रेख कैसी करनी चाहिए, ऐसी तमाम जानकारी चैनल पर अपलोड कर रखी है। आप चैनल पर जाकर सभी जानकारी देख सकते हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।